एक old business man अपने लिए एक young wife buy करता है उसे उसके साथ painting बनानी थी तो एक painter को उन्होंने hire किया पर उस painter के साथ ही उसके wife का affair हो जाता है इसके बाद story में बहुत सारे अलग-अलग twist आते हैं अब आगे क्या होगा कि हम आज के हमारे movie to live fever 2017 की एक Hollywood drama romantic movie में देखेंगे अगर आपको वीडियोच रखता है तो प्लीजिस लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्सपलिशन स्टार्ट करते है मुवी की story हमें मरिया बता रही है इसके बारे में हमें बाद में पता चलेगा हमारी movie का time था 1600 का और इस story Amsterdam की है उस समय ट्यूल character Sophia को देखते है Sophia एक औरफन थी तो नन के पास चर्च में रहा करती थी एक दिन नन ने Sophia को एक बहुत ही अमेर बिजनेसमैन को सेल कर दिया उसे समझाती है कि अगर तुम यहाँ पर रही तुमारी life आगे हार्ट हो की और बिजनेसमैन के साथ तुम्हें एक अच्छी life जी सक सुफिया भी इस बात के लिए मान गई और बिजनेसमैन से वो शादी कर लेती है यह विजनेसमैन हमारा और एक मेन गारेक्टर है इसका नाम था कॉर्णेलिस की एच ज़रा ज़्यादा थी उसकी first wife की delivery के वक्ट टेथ हो गई थी वो एक बेटा चाहता था इसी वज़े से उसने सोफिया से शादी की थी अब बहुत सारा टाइम गुजर गया पर फिर भी सोफिया प्रेग्नन्ट हो नहीं रही थी कॉर्णेलिस का फ्रेंड उसे कहता है तुम्हें सोफिया को छोड़ देना चाहिए पर कॉर्णेलिस से करने के लिए ready नहीं था वो सोफिया के लिए कर रहा था पर एक्च्छल में मारिया को फिश वाले से प्यार हो गया था उसका नाम था विलियम रात में विलियम छुपकर मारिया के पास आ जाता और यह दोनों intimate हो जाते हैं सोफिया और कॉर्नेलिस कंटिनूसली प्रेगनन्ट होने का ट्राइ कर रहे थे पर कुछ भी हो चाता है उस पर गुश्सा हो गए उसे स्लैप करकर वहां से चली जाती है वह हमेशा गौड को प्रेग कर दी थी कि जल से जल प्रेगनन्ट हो जाए एक दिन कॉर्नेलिस को लगा कि उससे सोफिया के साथ एक पोट्रेट पेंटिंग बनानी चाहिए उनकी सीटी में एक न्य के सोफिया को फर्स टाइम देखते है उससे बहुत अची लगी थी पेंटिंग करते हुए सोफिया के पास आने के वह कोशिश करता था कॉर्नलिस हमेशा अपने बिजनेस के बारे में बात करता पर जान और सोफिया के बीच आखो एक ऑखों में बात चल रही थी जैसे कि हम पता है इनकी मेंड मारिया का विलियम के साथ अफेर चल रहा है विलियम चाहता था कि वो जल्दी से अमिर बन जाए ताकि मारिया को बहुत अच्छी सी लाइफ दे पाए इनकी सिटी में जल्दी अमिर बनने का एक ही रास्ता था और वो था टूलिफ फ्लावर की उसने कौरनलिस से बात की और कहा कि जान को फायर कर दो उसे कहती है कि जान बहुत ही expensive है और उससे pending मों नहीं बनाना चाहती बाद में वो खुद ही अपना mind change कर लेती है अगली दिन विल्यम मारिया से मिलने के लिए आया उसने जो भी टूली फ्लावर्स बाई किये थे इसके papers उसे दिखाता है कहता है इससे हम अमीर बनेंगे और यहाँ से हमेशा के लिए दूर चले जाएंगे मारिया भी यह सब सुनकर बहुत खुश थी एक दिन जान ने सोफिया को टूली फ्लावर्स लाने के लिए कहा उसके हाथ में उसे रख कर उसके बहुत ही ब्यूटिफल सी पेंटिंग बनाता है एक दिन बहुत सारा करेज गैदर करकर सोफिया जान के घर पर आया हुआ था मरिया ने दर्वाजा कोला तो जान उसे कहता है कि मैं उसे लेटर लिखूँगा जब उसने सोफिया को लेटर लीखा तो लेटर कॉरनेल्स बढ़ता है इस लेटर में लिखा था कि उसोफिया की टूलीफ फ्लावर्स के साथ अपने घर पर पेंडिंग बनाना चाहता है ये flowers बहुत ही expensive थे तो पहले Cornelis से मना कर रहा था पर बात में हो गयता है सुबा जाना और शाम में वापस आजाना Sophia flowers लेकर जान के पास आई और एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है painting बनाने के बहान है इनका affair start हो गया था एक दिन विल्यम ने जो tulips buy किये थे ये वो देखने के लिए आया नन उसे tulips दिखाते हों notice करती है कि विल्यम के tulips में एक rare type का tulips भी है जो से अमीर कर देगा विल्यम को देखकर बहुत खुश हुई अगली दिन ही उसने अपने feast sale करने का business बन कर दिया आज मरिया से मिलने के लिए आया नहीं इस बात से मरिया जरा upset हो गई थी नेकसिन में हम देखते है कि आज शाम का Cornelis और सोफिया का अपने friend से मिलने का plan था सोफिया को जान से मिलना था तो इस स्वज़े से Cornelis के साथ आने के लिए हो मना करती है Cornelis कहता है कि अगर तुम नहीं आओगे तो मैं भी नहीं जाता पर सोफिया ने कहा मेरी तबियत खराब नहीं है पर तुम्हें अपने friend से मिलना चाहिए उसे जाने के लिए force करती है parallel में हम देखते है कि William अपने tulips को sale करने के लिए market में आया उसे बहुत अच्छी prize मिली अब वो अमिर बन चुका था तो directly मारिया से मिलने के लिए आया मारिया की तरह कपड़े पहने हुए सोफिया जान से मिलने के लिए घर से बाहर नेकली William को लगा कि वो मारिया ही है उसे आवाज लगाता है पर सोफिया रुकती नहीं William ने फिर उसका पीछा किया सोफिया जान से मिली और उसे किस कर रही थी William उसे सही दरीगे से देख नहीं पाया उसे लगता है कि मारिया का ही जान के साथ अफेर चल रहा है और इस वज़े से वो बहुत ही हार्ड प्रोकन हो गया इंडिमेट होने के बाद जान और सोफिया एक दुसरे से आई लेव वी कहते है एक दुसरे की बिना जी नहीं सकते है अपने हार्ड ब्रेक के बाद William दारू पिने के लिए आया एक सेक्स वरकर को पता था कि William के पास बहुत सारे पैसे है उसके पास आती है William उसे दूर करता है पर उस लड़की ने उसके सारे पैसे चुरा लिये थे ये पता चलने के बाद वो बहुत ही डिस्टब हो गया उस लड़की के ब्रदर के साथ उसकी फाइट हो जाती है William अपनी लाइफ के सारी इंपोर्टन चीज़े आज खोच चुका था तो यहाँ से वो चला जाता है रात में कॉर्नलिस जब घर पर आया तो उसके आने से थोड़े टाइम पहले सोफिया घर पर आई हुई थी वो बालबाल उसकी नजरों से बच जाती है William को जो भी लगा उसके साथ जो भी हुआ इसके बारे में मरिया को कुछ भी पता नहीं था उसे लगता है कि William ने उसे धोका दिया इस वज़े से बहुत ही डिस्टब हो गई थी सारी बाते उसने सोफिया से कही उसने ये भी कहा कि मैं अब प्रेगनंट हूँ ये एक बड़ा प्रॉलम था अगर इसके बारे में कॉर्नलिस को पता चला तो मारिया को काम से निकाल देगा मारिया अपने फैमिली के पास भी नहीं लोट सकती वो शरम से मर जाना चाहती है सोफिया उसे कहती है तुमारे सिक्रेट रखने में तुमें हेल्प करूंगी पर अगर कॉर्नलिस को पता चला तो तुमें काम से निकाल देगा मारिया गहती कि तुम्हें मुझे प्रोटेक करना पड़ेगा वरना मैं कॉर्णेलिस को तुम्हारे और जान के बारे में बता दूंगी इस बात से सोफिया डर गई थी इसके बारे में वो जान से बात करती है एक रात कॉर्णेलिस डिस्टब होकर बैठा हुआ था इसी डिसीजन की वज़े से उसके वाइफ और बेटे की डोनों की डेथ होके अब कॉर्णेलिस को लगता है कि गौड उसे पनिश कर रहे है सोफिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आपको बताने नहीं वाली थी पर मैं प्रेगनन्ट हूँ ये सोफिया ने जूट कहा था अभी अभी उसे एक आइड़ा आया है वो मारिया से गयती है कि हम एक नाटक करेंगे मैं प्रेगनन्टू इस तरीके से सब लोगों को दिखाएंगे जब तुम्हें बेबी होगा तो वो मेरा बेबी है इस तरीके से हम सब लोगों को बताएंगे इससे हमेशा तुम अपने बच्चे के पास रहे पाओगी और मेरी ब्रॉलम भी सौल हो जाएगी ये सब करना डिफिकल्ड था पर फिर भी सोफिया ने डिसाइड कर लिया था पहले जिस बेइमान डॉक्टर के पास हो गई थी उसी को फिर से जूट कहने के लिए हायर वोग कर लेती है वो जूट मूट से सोफिया का चेक अप करने के लिए आता है वो हमेशा कॉर्नेलिस को रूम से बाहर निकल देते थे और वो मारिया का चेक अप करता उस डॉक्टर ने कॉर्नेलिस को ये भी कहा था कि तुम्हें इस बार बेटा होने वाला है कॉर्नेलिस बात से बहुत ही खुश था एक दिन काम करते होग मारिया को उल्टी आके सोफिया भी उसके पीछे-पीछे दुसरे रूम में आ जाती है उन्होंने कॉर्नेलिस के सामने प्रिटेंड किया कि जैसे सोफिया कोई उल्टी आ रही है इसी दरीके से उसे हमेशा वो बेवकूब बनाते गए एक दिन सोफिया और जान जब एक साथ थे तो सोफिया उसे कहती है मेरे मरने के बाद ही कॉर्नेलिस मुझे छोड़ सकता है वो अपने बच्पन के बारे में जश के बारे में बता रही थी यही बताते हुए टुलिप्स गार्डन के बारे में भी वो बता देती है जान को इस टुलिप्स के गार्डन के बारे में नहीं पता था उसे आड़े आता है कि अगर इस गार्डन से उसने कुछ टूलिफ चोरी कर लिये तो अमीर बन सकता है और सोफिया के साथ कहीं भी जा सकता है यही चोरी करने के लिए रात में अपने फ्रेंड के साथ पहुचा नने देख लेती है और जो उसे उसे सर पे मार कर बेहोश कर देती है सुबह होश आने के बाद जान सारी सिचुएशन नन को बताता है उसने कहा कि वो सोफिया से बहुत प्यार करता है इसी वज़े से उसने सब कुछ किया था वो एक चांच चाता था और इस टूलीफ का बिजनेस करना चाता था नन भी उस पर तरस खा कर ये बिजनेस करने के लिए उसे परमीशन दे देती है उसने कहा कि तुम्हें जो भी कमीशन मिलेगा इससे तुम ट्रेडिंग कर सकते हो जान को इस सब सुनकर बहुत अच्छा लगा उसने ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर दिया था इस सब बिजनेस के बारे में कुछ नॉलेज आने के बाद जान को इसमें एक उपरचिनेटी दीखिए इसके बारे मैं नन से बात करता है सब एक्समेशन सुनने के बाद नन नन भी उसे टूली फ्लावर का सीड सेल करने की पर्मीशन दे दी थी अगर इसमें हो सकसेस हो गया तो सोफिया के साथ कहीं भी जा सकता है अचानक से मरिया का लेबर स्टार्ट हो गया सोफिया उसे लएकर उपर की रूम में चली जाती है उन्हेंने डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर कॉर्नलिस को उनके रूम में आノे ही नहीं देता थोड़ी देर में नीचे आया कॉर्नलिस पुछता है कि क्या सब कुछ ठीक है डॉक्टर ने बूचा का कुछ पीछले दिनों सूफिया का body temperature ज़्यादा था कॉर्णेलिस ने कहा कि पीछले दिनों में उसे हाथ ने लगाया क्योंकि डॉक्टर ने उसे बताया था कि प्रेणनसी के वक्त उसके साथ intimate ना हो ये सारा सूफिया का ही plan था थोड़ी दर में मरिया की delivery successful होती है पर डॉक्टर नीचे आकर कॉर्णेलिस से गये थे तुमारी wife की date हो चुकी है उपर सूफिया ने लेट कर मरने का नाटक किया इस बात से कॉर्णेलिस को बहुत बुरा लगा वो सूफिया से बहुत प्यार करता था इस बार उसके लिए बेबी नहीं तो सूफिया ज़ादा important थी ये सारी बाते जब वो डॉक्टर को पता रहा था तो इस सब कुछ सूफिया ने सुना था कॉर्णेलिस उसकी इतनी care करता है और उस पर cheat कर रही है ये सब realize करकर सूफिया को बहुत तकलीफ होती है अब वो इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकती थी ये नाटक हज से बहार चला गया था कॉर्णेलिस डिस्टब होकर लास्ट टाइम सूफिया को किस करना चाता था पस सब लोग उसे रोक लेते है इसके parallel में हम देखते है इस जान टुलिप्स की trade करता है उसके पास एक rear spaces थी तो इस वज़े से उसे बहुत बड़ा profit हुआ सूफिया को एक coffin में डाल कर ले जाया जाता है ये सब करने में जान के फ्रेंड ही उसे help कर रहे थे कॉर्नलिस बहुत ही emotional हो गया था अपनी newborn baby का नाम भी वो सोफिया रखता है मारिया उसे promise करती है मैं आपकी बेटी का अपनी खुद की बेटी की तरह खयाल रखूंगी जान जब trade कर कर घर पर आया तो जीन भी लोगों से उसने पहले पैसे लिये थे ये सारे उसके घर पर मुझूद थे जान को ट्रेट के पैसे मिलने के पहले टूलिफ फ्लावर के सेड को डिलेवर करना पड़ेगा सब लोग उसे बिना पैसो के घर से बाहर नहीं निकलने दे रहे थे जान ने फिर अपने फ्रेंड को कहा ये जाओ और नंसियो फ्लावर लेकर आओ जान का फ्रेंड पियक कर था तो उसने वॉन किया था कि प्लीज आज कुछ भी मत पीना सुफिया जान के फ्रेंड के घर पर पोची तो वो रिलाइस करती है कि उसने एक बहुत बड़ी मिस्टेक की है वो इस तरीके से कॉर्नेलिस को धोका नहीं देना जाती वो फिर से उसके घर जाने लग जाती है जान के फ्रेंड ने नंसियो फ्लावर ले लिया पर रस्ते से आते वक्त उसने एक आदमी को एक एनिमल को मारते हो देखा उसे बचाने के लिए रूख गया एनिमल को बचाने के लिए सब लोग उसे चेयर करने लग जाते है और वही पर वो दारू पीने लग गया ऐसे ड्रंक होकर वो जान के पास वापस आया जान पुछता है कि फ्लावर का है उसका फ्रेंड ड्रंक था और वैसे उसने उस फ्लावर को खा लिया था उसने सब कुछ बरबाद कर दिया सोफिया घर पर पोच दिया कॉर्नलिस को अपनी बेटी के साथ देखती है उसने रियलाइज किया कि अपनी गल्दी सुधारने के लिए उसे लेट हो चुका है वो अपनी शॉल नदी में फेक कर वहाँ से चली जाती है आज विल्यम सीटी में फिर से वापस आ चुका था यानि मारिया का बॉइफ्रेंड उसके बेटी का फादर वो मारिया से मिलने के लाया मारिया कहती कि तुम कहा गए थे विल्यम ने कहा कि मैं आफरिका में था इस सुनकर मारिया उसे मारने लग जाती है William ने कहा कि तुमने मुझे पर चीट किया था इसी वज़े से मैं चला गया मारिया कहती कि जान के साथ मेरा नहीं तो सोफिया का अफेर चल रहा था उसने सारा सच-सच उसे बता दिया यह सब बताती हुए Cornelis सब को सुन लेता है इसे Cornelis को शौक लगा और इस पर वो बहुत सोचता है उसने मारिया को एक लेटर लिखा जिसमें लिखा था कि अपने बेटी का तुम अच्छे से खैल रखना वो यहाँ का घर और सारा बिजनेस मारिया और विल्यम के नाम करकर जाता है उसने मारिया से कहा कि लोगों से कहना कि यह बेटी मेरी है तुमें कोई भी तंग नहीं करेगा उसकी खुद की फैमिली कम्प्रेट नहीं हो पाए पर वो मारिया और विल्यम की फैमिली कम्प्रेट करकर वहाँ से चला जाता है वो एक new country में फिर से अपनी life newly start करता है जान को जब पता चला कि सोफिया फिर से कॉर्नेलिस के पास चली के तो उसे ढूणने की बहुत कुशिश करता है नदी में सोफिया ने शौल फिका था ये देखकर जान को लगा इसमें डूपकर सोफिया की date हो गई है इसे उसे बहुत बुरा लगता है इसके बाद movie में directly 8 साल पीत गए इतने time में जान एक बहुत ही अच्छा artist बन गया था तो एक दिन नदी उसे मिलने की लाई चर्च की वॉल पर paint करने का contract उसे वो दे देती है नन ने notice किया इस जान ने सोफिया की बहुत सारी paintings बनाई हुए वो हमेशा उसी की याद में painting करता रहता है एक दिन जब जान चर्च में painting कर रहा था तो वही पर उसने सोफिया को notice किया ये दोनों फिर से एक दूसे से मिल गए थे ये सब नन की वज़े से हुआ था Cornelis ने भी एक new country में अपनी life को फिर से start किया फिर से शादी की और अब उसे बेटा भी हो गया था मारिया और विल्लियम अब business की वज़े से रीच हो चुके थे तो अच्छी life जी रहे थे ये पूरी स्टोरी मारिया अपनी बेटी सोफिया को बता रही थी चोटी सोफिया को भी लगता था यो Cornelis की बेटी है पर मारिया ये स्टोरी सुना कर उसे सब को चीज़े क्लियर कर देती है क्यों उसकी बेटी है इसी के साथ इस movie की happy ending हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अचा लगा तो ब्लीज इसे लाइक और गमेंट जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी इसी तरीके से movies लेकर आत रहता हो तो ब्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमयों के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया